हेलो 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 दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक और नए podcast में। तो आज का podcast कुछ इस तरह है कि आई ड्रोन्ड टू रियलाइज इसका मतलब है मैं डूबा कुछ चीज़ों को समझने के लिए। मैं डूबा तो मुझे कुछ चीज़ें समझ आई। मैं डूबा तो कुछ चीज़ों का मुझे एहसास हुआ। And that's what the podcast of today is all about. तो द थिंग इज़ मैंने आज से करीब पाँच छः दिन पहले swimming सीखना शुरू किया है और रिसेंटली बहुत, और मैं ज़िंदगी में कभी पानी में उतरा नहीं था। तो I didn't have any idea how that goes क्योंकि uh, सबको पानी से डर लगता है। सब दैट्स अ रिफ्लेक्स सबको पता ही है। But I had a kind of phobia too डर तो सबको लगता है और उसमें फोबिया एक ही बात है लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा। तो उस डर को ख़त्म करने के लिए मैं पानी में आ, पानी से दोस्ती करने निकल पड़ा ऐसा कुछ समझ लीजिए। <laughs> तो सीन इज़ मैं मुझे करीब पाँच तीन से चार सेशन हो चुके हैं मतलब swimming के अबाउट आवर अ डे। तो इस पाँच छः घंटों में मैंने swimming सीखी है ऐसा समझ लो। तो आज फिफ्थ डे था मेरी swimming सेशंस का swimming lessons का। तो आज आ, थोड़ा पीछे से आते हैं। पहले जैसे हमें कुछ पता नहीं होता कैसे स्विम करते हैं कैसे पानी को फील करते हैं। You have to feel the water if you want to swim और एनीथिंग लाइक दैट तो हमें फील करना होता है हमें uh, पानी के साथ काइंड ऑफ एक दोस्ती जैसा uh, रिश्ता बनाना होता है। तो उसके बाद हम we are able to swim. तो ये सिस्टम होता है। तो पहले दो दिनों में I got familiar to the water and how it all works and what what is the physics and all the other aspects about that. तो ये सब हो गया। तो तीसरे दिन या चौथे दिन I got a friend of mine there who who is a good swimmer जिसे मैं सीख रहा हूँ। और तो उसने मुझे बताया कि if we hold our breath और हम सांस रोक कर हम जब पानी में सीधा लेट भी जाएं तो हम वापस तैरते हुए ऊपर आ जाते हैं। सो दैट एक ट्यूब की तरह हमारी बॉडी बन जाती है जिसके अंदर हवा भरी हो और वो पानी पर तैरने लगती है। तो ऐसे ऐसे सीखते सीखते मैंने थोड़ी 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 swimming सीखी। तो और मैं फिर हाथ पैर भी मारने लगा अच्छा तो किकिंग भी करने लगा, फिर आ, सब होने लगा ठीक से। इस इसमें तीन चार दिन लगे, तीसरे चौथे दिन मैंने ये प्रैक्टिस किया। फिर आज जब कल जब मुझे बहुत अच्छे तरह से सब कुछ आ रहा था तो मेरे दोस्त ने मुझसे कहा कि थोड़े से डीपर वाटर्स में जाते हैं और वहाँ you start from one point and get to the other side और जब भी मतलब तेरी सांस टूटे बाहर आ जाना और फिर से वहाँ पर किकिंग और पैडलिंग ट्राई कर लेना और अदर एंड पर पहुँच जाना। ऐसा प्रैक्टिस से और अगर हम डीपर पानी में जाएँगे तो ही तू सीखेगा, ऐसा मेरे दोस्त ने मुझसे कहा। तो ऑब्वियस है, मैंने उसकी बात मानी और जबकि मुझे थोड़ा सा swimming आ रही थी मतलब थोड़ी नहीं, अच्छी खासी I was able to float and all that तो मैंने किया, मैंने ट्राई किया तो मैं आधे से ज़्यादा रास्ता मैंने अच्छे से पार किया और जब मेरी सांस टूट गई तो I tried कि मैं सांस लूँ और फिर से पानी में चला जाऊँ और अदर साइड को टच कर लूँ या फिर वहाँ पर पहुँच जाऊँ। लेकिन the scene वहाँ पर ये हुआ कि आई पैनिक्ड और उस पैनिक वाली सिचुएशन में मैंने किकिंग और पैडलिंग बंद कर दी और I started drowning. तो वहाँ मैं डूबना शुरू कर दिया। तो मैं वहाँ पर इतना डर गया ट्रॉमा से और इतना डर गया कि मैं सब कुछ मतलब swimming का मेरा जो भी मैं ज़ीरो पॉइंट फाइव या फिर जो भी लेवल होगा मेरा <laughs> तो वो भी मैं भूल गया एकदम। सारे रूल्स भूल गया, सब कुछ भूल गया। And started behaving like an amateur. तो ऐसे में मुझे कुछ सूझ नहीं रहा था। फिर भी I went to the floor of the pool and I bounced back out of the water two times twice और उसके बाद भी uh, मैं डूब ही रहा था। तो मेरा दोस्त तो एकदम ब्लैंक था। उसने उसे कुछ सूझ नहीं रहा था क्योंकि I was so scared and I was hitting the water so hard he was unable to see also. I was literally I was I was it was all messed up. Uh, so then a guy from outside the pool jumped off and pulled me over to the other side. और ये हुआ, मैं मैं एकदम मैं एकदम घबराया हुआ था, मैं एकदम एकदम स्केर्ड था।
और मैं ये वही बंदा हूँ जो एक एंड से पूल के बीच से थोड़ा सा आगे तक आराम से आया और वहाँ डूबना शुरू कर दिया। तो जो लोग थे जिन्हें swimming आती थी, वो लोग पूछने लगे कि अरे तुझे तो swimming आती थी, ऐसे कैसे डूब रहा था तू? तो सब मुझे बताने लगे कि ऐसा है, तीन दिन हो चुके हैं, चार दिन हो चुके हैं, कोई बात नहीं, आएगा आएगा आएगा। तो उस उस मोमेंट पे मुझे इतना डर लगा, I was so scared कि मैंने अपने आप को मतलब I was मैंने अपने आप को ऐस मतलब इतनी गंदी सिचुएशन में मैंने कभी नहीं पाया था। तो मैं इतना डर गया था कि I was thinking about getting off the water, out of the water and घर चला जाऊँ, बस मैं यही सोच रहा था। बट uh, मैं जहाँ लो लेवल्स होते हैं पानी के, मैं वहाँ गया, थोड़ी देर मैं रुका, I waited for a minute और मोर, और वहाँ मैंने सोचा कि लाइफ में भी बहुत से ऐसे मुकाम आते हैं जहाँ हम अ, पहले तो कंप्लेन करते रहते हैं कि हमें ये नहीं आता, वो नहीं आता, और जब हम थोड़ी सी कोशिश करते हैं और कुछ ना कुछ उसमें हमारा होने लगता है, हम थोड़ा बहुत उसके लेवल वन, दस बीस लेवल में से लेवल वन, लेवल हाफ ऐसी जगह पर पहुँच जाते हैं, तो हम आ, हम ये खुद से एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें सब कुछ आ जाए, क्योंकि हमें थोड़ा आता है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें सब कुछ आ जाए और हमारे साथ सब कुछ ठीक हो और हमने जो शुरू किया है वो एक बार में ही हमें सब कुछ मिल जाए। तो ऐसा नहीं होता। लाइफ में बहुत सी चीज़ें हम शुरू करते हैं, उसमें उतार चढ़ाव आते हैं, हम हम हमें समझना पड़ता है, हमें समझ कर लेनी पड़ती हैं चीज़ें। हमें हाँ, मैंने इतने बड़े स्विमर्स जो किलोमीटर्स में स्विम कर सकते हैं, वो भी तेज़ी से, उनको डूबते देखा है, उनके बारे में न्यूज़ सुनी है कि वो डूब कर गुज़र गए। ऐसी बहुत सी न्यूज़ जिनकी जो ताकत थी वो उनकी कमज़ोरी बनी और वो they ended up losing their lives. मैंने ऐसे भी बहुत से लोग देखे। तो यहाँ the thing is, जो जितना समझ रहा है कि वो उतने पानी में है, वो इतने पानी में नहीं है शायद। और अगर अगर हम ऐसे ही हम सोचते हैं, coming back to the point, मैं वहाँ पर सोचने लगा कि लाइफ में भी ऐसा बहुत जगह होता है जहाँ हम थोड़ा बहुत सीखते हैं और एक बड़ा रिस्क ले लेते हैं, और वहाँ जब हमें हार का सामना करना पड़ता है और हम वहाँ जब टूट जाते हैं, हम जब वहाँ जब हमें प्रॉब्लम्स आती हैं और हम ज़ीरो पर पहुँच जाते हैं फिर से शुरू करने के लेवल पे, तो हम घबरा जाते हैं और हम क्विट कर देते हैं। काफ़ी बार 99% बार ये होता है।
बट और हम एक एक मैथोलॉजिकली अपने आप को कहते रहते हैं out of motivation and all that stuff कि हाँ never give up and all all that shit तो ये कुछ काम का नहीं है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम फिर से ट्राई करते हैं और मैं, <clears throat> मैंने वही डिसाइड कर लिया कि मैं जब तक swimming पूरी तरह से सीख नहीं लूँगा, तब तक मैं उसे छोड़ूँगा नहीं, उसका उसका पीछा नहीं छोड़ूँगा। और मेरे दोस्त ने शायद मुझे हौसला देने के लिए ही सही, लेकिन उसने कहा कि अरे यार, आज तो तेरा फिफ्थ डे है, लोगों को दस से पंद्रह दिन ऐसे ही लग जाते हैं, तू क्यों इतना टेंशन ले रहा है, कोई बात नहीं थोड़ा सा मतलब swimming सीखने के लिए थोड़ा पानी पेट में जाना ज़रूरी भी है और थोड़ा हड़बड़ाना भी ज़रूरी है। तो उसने उसने भी ऐसा कहा और मैंने तो डिसाइड कर ही लिया था कि मैं छोड़ूँगा नहीं। तो I swimmed in the lower water for some time and I got calm. उसके बाद मुझे लगा कि यार ये तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था कि मुझे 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 समझ आ गया, मैं रियलाइज़ किया कि लाइफ में भी ऐसी बहुत सी मोमेंट्स आते हैं जहाँ पे हम, हमको लगता है हमारे साथ सब कुछ ठीक है, हमको सब पता है कि कैसे होता है, क्या क्या होता है, क्या सिचुएशंस हैं, लेकिन not being aware of full and everything हम सोचते हैं कि ये ऐसा होगा, ये वैसा होगा और हम जल्दबाजी में फैसले ले, ले लेते हैं और हम डूब जाते हैं। जैसे कि मैं swimming में डूबा तो पूरी तरह सीख के और बहुत सी चोटें खाने के बाद ही लोगों को समझ आता है कि वो कहाँ गलत थे और बहुत जगह डूबने के बाद, हड़बड़ाने के बाद, मशक्क़त करने के बाद, मेहनत करने के बाद लोगों को समझ आता है कि वो कहाँ गलत हुए और कहाँ उन्हें सुधार की ज़रूरत है। तो यही था, मैं swimming सीख रहा था तो मैं डूबा तो मुझे कुछ रियलाइज़ हुआ, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। तो जल्दबाजी मत कीजिए और जो चीज़ शुरू की है उसे ऐसे मत समझिए कि आपको सब पता है और आप सब जानते हैं, उसे एक अच्छे एंड की तरफ लेके जाइए और किसी भी चीज़ को अधूरा छोड़ना ये तो ऊपर वाला भी गवारा नहीं करता और उसे भी पसंद नहीं। और अगर अगर आप किसी भी चीज़ को अधूरा छोड़ते हो तो पहली बात आपको कुछ हासिल नहीं होगा, आप कहीं पहुंचेंगे नहीं और उसका कोई सेंस नहीं बनता। तो चीज़ों को पूरी करने की कोशिश करो, क्योंकि पूरी चीज़ें ही बहुत खूबसूरत होती हैं, आधी चीज़ों से तो बहुत ज़्यादा। तो चीज़ों को पूरा करो, आ, हार मत मानो और इस बार लिटरली हार मत मानो। बहुत मेहनत लगती है किसी भी चीज़ को करने में, किसी भी सिचुएशन को संभालने में, किसी भी आ, आ, मतलब स्किल को सीखने में, किसी भी इंसान को संभालने में, किसी भी जॉब्स को संभालने में, किसी भी बड़ी ज़िम्मेदारी को संभालने में। तो अगर आप ऐसा सम, अगर आप डूब रहे हैं तो कोई बात नहीं, आपको और सीखने की ज़रूरत है, ना कि क्विट करने की। सो डोंट क्विट, चीज़ों को अधूरा मत छोड़ो, लगे रहो and you will get there. मिलते हैं किसी ऐसे ही अगले पॉडकास्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।